कैंसर के कारणों की वज़े से लाखों लोगों की मौत हो जाती है ब्रेस्ट कैंसर महिलाओं में कैंसर से होने वाली मौतों के प्रमुक कारणों में से एक है नमश्कार, मदितिफॉजर आप देख रहे हमारे साथ हमारा हेल्स सेग्मेंट सेहत नामा आज हम बात करेंगे ब्रेस्ट कैंसर के बारे में महिलाओं को नियमेत रूप से ब्रेस्ट की जांच कराते रहना चाहिए अगर इसमें कुछ भी आपको दिक्कत होती है तो सही समय पर डॉक्टर की सला जरूर ले कैंसर की लक्षण अगर समय रहते हैं पहचान लिये जाएं तो इसका इलाज भी संभव हो सकता है इससे आपकी जान भी बची रह सकती है इसके लिए जरूरी है कि आप कैंसर के लक्षणों के बारे में जाने आएगे बात करते हैं कि ब्रेस्ट कैंसर क्या होता है ढोक्टर्स कहते हैं कि breast cancer के लक्षन रोगी की स्वास्थिती और cancer के stage पर निरबर करता है लेकिन कुछ सामाने चिन और लक्षन हो सकते हैं जिन पर ध्यान देना महतून है अगर आपको या किसी और में ऐसे लक्षन दिखते हैं तो तुरंट डॉक्टर से मिले और जाच करवाएं ब्रेस्ट कैंसर को पैचानना और उसका समय रहते उपचार कराने से आपको काफी प्रॉब्लम से राहत मिल पाएगी और साथ ही आपको इसे ठीक करने में भी मदद होगी तो चलिए बात करते हैं ऐसे कुछ लक्षनों के बारे में एक या एक से अधिक ब्रेस्ट में गांट होना ब्रेस्ट कैंसर का एक सामान्य लक्षन है गांट कभी-कभी दर्णाग हो सकती है गांट को छूने या दबाने से भी दर्ध बढ़ने लगता है ब्रेस्ट कैंसर का ये सबसे आम संकेत माना जाता है यदि आपको भी ब्रेस्ट में गांट महसूस होती है तो समय रहते ही इसका इलाज करवाए गांट के अलावा निबल में भी एदि आपको किसी प्रकार का बदलाव या निबल से डिस्चार्ज होता है या दर्थ होता है तो ये भी breast cancer का एक संकेत है breast के shape या size में अगर कुछ अलग तरीके के आपको त्वचा पर लाल, बैंगनी या गाड़े धब्बे दिखाए देते हैं तो ये भी एक संकेत है जिससे आपको सावधानी बरतना बेहत जरूरी है breast cancer का खत्रा किसी भी उमर में हो सकता है 20 साल से अधिक उमर की सबी मैलाओं को नियमेत रूप से breast की जाँच कराते रहना चाहिए कुछ चीजों पर आपको विशे सावधानी बरत्ती रहनी चाहिए आज के लिए बिस इतना ही ऐसे हेल्थ रे टिप्स के लिए बने रहे हमारे चैनल दनगरी मीडिया के साथ तन्यवाद